नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा china की five finger and palm strategy के बारे में। china ने हाल ही में अपने कई पड़ोसी देशों के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट्स को फिर से एक्टिव बना दिया है और इसके पीछे थोड़ा सा इतिहास है जिसको हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। अगर आपने अभी तक StudyIQ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूलें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर इन आईडीज पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध होंगे। StudyIQ का स्मार्ट कोर्स UPSC सिविल सेवा परीक्षा के लिए उपलब्ध है। इस कोर्स की मदद से आप घर बैठे IAS एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए StudyIQ app को और इन कोर्सेज पर ईएमआई ऑप्शन का फायदा उठाइए। नाइनटीन फोर्टी नाइन में china की स्थापना करी गई थी एक कम्युनिस्ट देश के रूप में। माओ जेडोंग इसके सुप्रीम लीडर बने थे और माओ जेडोंग ने उन्नीस सौ पचास के दशक में यह बात कहनी शुरू करी कि china का राइट पाम यानी कि china की हाथ की हथेली है tibet. तो ये था पूरा tibetan plateau जिसको नाइनटीन फिफ्टी वन में china ने हमला करके एनेक्स कर लिया था, अपने कंट्रोल में ले लिया था। और इसी हथेली से जुड़े आगे पांच उंगलियों के बारे में उन्होंने कहा, यानी कि ये tibet तो है china की हाथ की हथेली और लद्दाख, नेपाल, सिक्किम, भूटान और अरुणाचल प्रदेश यानी कि तत्कालीन नेफा, ये सभी tibet से जुड़ी हुई उंगलियां हैं। पांच उंगलियां हैं और tibet है हथेली। तो ये इलाका हिस्टोरिकली china का था, ऐसा माओ जेडोंग क्लेम करते थे। कितना सही है कितना गलत आगे आपको मैं बताऊंगा। और माओ का ये कहना था कि tibet तो हमने हथिया लिया है या फिर एनेक्स कर लिया है, आगे इससे जुड़ी ये पांच उंगलियां भी हमें हासिल करनी होगी, इन्हें भारत से या नेपाल या भूटान जो देश हैं उनसे आजाद कराना होगा। इस फाइव फिंगर और पाम की थियरी को china ने कभी ऑफिशियली कहीं पर भी नहीं लिखा या कहा, लेकिन जो उन्नीस सौ पचास के दशक का प्रोपेगेंडा मटेरियल है उसमें हर जगह इसका इस्तेमाल किया गया था। इनफैक्ट जो चाइनीज बच्चों की किताबें थी उसमें भी इसका जिक्र किया गया था नाइनटीन फिफ्टीज़ में। और जो tibet में china के ऑफिसर्स तैनात किए गए थे वो भी बार बार इसका जिक्र करते थे रेडियो पर या फिर अपनी स्पीचेस में, ताकि tibet के लोगों को भी ये विश्वास हो कि ये पांचों एरियाज tibet से इंट्रिकेटली जुड़े हुए हैं और इसीलिए इन्हें भी फिर से china के कंट्रोल में यानी कि tibet के साथ जोड़ना जरूरी है कि ये china की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन्हें आजाद कराया जाए, लिबरेट कराया जाए। तो ये था tibet जिसको हथेली माना गया और पांच उंगलियां यानी कि लद्दाख, नेपाल, सिक्किम, भूटान और अरुणाचल प्रदेश। china के इतिहास को हम देखें तो वहां पर लगातार एक के बाद एक इंपीरियल डायनेस्टीज आई हैं और इन्हीं डायनेस्टी में जो लास्ट दो डायनेस्टी हैं उसके बारे में हमें थोड़ा सा मालूम होना चाहिए। तो मिंग डायनेस्टी जो एस्टैब्लिश हुई थी थर्टीन सिक्सटी एट में, बेसिकली फोर्टीन सेंचुरी से सेवनटीन सेंचुरी तक ये रही थी।
इसके शासन में china का एरिया लगभग इतना बड़ा था, आप देख सकते हैं यहाँ पर। लेकिन ये जो दूर के एरियाज आपको दिखाई दे रहे हैं ये सभी china के मिंग एम्परर के डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं होते थे। ये इन्हें टैक्स देते थे, सुजरेनिटी में होते थे, यानी कि china के एम्पायर के सामने ये सर झुकाते थे, लेकिन डायरेक्ट कंट्रोल मिंग एम्परर का इन इलाकों में नहीं होता था। समय समय पर यहाँ पर राजा यानी चाइनीज एम्परर अपनी आर्मी भेजता था, अगर कोई टैक्स वगैरह नहीं देता था तो उन्हें हराकर फिर उनसे ट्रिब्यूट लिया जाता था। सोलह सौ चवालीस के आसपास china में चिंग डायनेस्टी की स्थापना हुई। ये आखिरी इंपीरियल डायनेस्टी थी। नाइनटीन इलेवन में जो चाइनीज रेवोल्यूशन हुआ उस समय ये डायनेस्टी खत्म हो गई और चिंग डायनेस्टी के समय china अपने मैक्सिमम एक्सटेंट पर था। तो देखिए ये वाला एरिया जो ट्रेडिशनली चाइनीज एम्परर्स का रहा है, उसके अलावा चिंग डायनेस्टी ने दूर दराज के जो सेंट्रल एशियन टेरिटरीज हैं, tibet है, मंगोलिया है, यहां तक अपना शासन पूरी तरह से एस्टैब्लिश किया। कई एक्सपेडिशंस भेजे गए चिंग एम्परर्स के द्वारा और इन टेरिटरीज को अपने कंट्रोल में लाया गया। चिंग शासन इतना ताकतवर हो गया था कि साउथ ईस्ट एशिया के लगभग सभी किंगडम्स इन्हें पैसा दिया करते थे, ट्रिब्यूट दिया करते थे। डायरेक्ट कंट्रोल नहीं था, लेकिन इनके राजा चाइनीज एम्परर के सामने सर झुकाते थे, सुजरेनिटी थी। कुछ समय के लिए नेपाल ने भी ये किया था, क्योंकि देखिए होता यह था एम्परर की आर्मी जब आती है तो या तो आप लड़ाई लड़ लो या फिर टैक्स दे दो, लेकिन कुछ समय के लिए टैक्स दे देने का मतलब ये नहीं होता है कि china का नेपाल पर शासन स्थापित हो गया था, ऐसा नहीं था, या फिर बर्मा पर शासन स्थापित हो गया था। लेकिन जो मॉडर्न डे चाइनीज स्टेट है वो इसी ट्रिब्यूट को या फिर इस सिस्टम को इस तरह से देखता है कि ये पूरा इलाका तो हमारा ही था, South East Asia, Tibet, Central Asia, यहां पर तो हमारा ऐतिहासिक क्लेम है। ओके, अब ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि आप सुजरेनिटी को एक्चुअल शासन मानते हैं या नहीं, ये अब एक एंडलेस डिबेट है, इसमें हम अभी नहीं जाते हैं। अब आते हैं बीसवीं सदी पर। तो बीसवीं सदी में china की कम्युनिस्ट पार्टी और कोमिंतांग पार्टी एक सिविल वॉर में एंगेज्ड थे। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है, चाइनीज रेवोल्यूशन नाम का वीडियो आप देख सकते हैं। तो माओ ज़ेडोंग जो कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर थे, उन्होंने नाइनटीन थर्टीज़ में इस तरह की बातें करनी शुरू करी कि हमें china की सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन का बदला लेना है। सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन क्या है, अगेन मैंने उस पर एक अलग वीडियो बना रखा है, प्लीज उसे देखिएगा। तो माओ ज़ेडोंग का यह कहना था कि कई देश जिसमें पोर्चुगल जैसे छोटे मोटे देश शामिल थे, इन्होंने आकर china से हमारी टेरिटरी छीन ली, तो अब हमें एक वक्त आएगा जब हमें उस एम्पायर की ग्रेटनेस को रिस्टोर करना है, हमें फिर से वो टेरिटरी हासिल करनी है। और इसी क्रम में उन्होंने ये पाम और फाइव फिंगर वाली बात कही थी। तो इस क्रम में सबसे पहले हम बात करेंगे tibet की। तो जैसा मैंने आपको बताया कि tibet पर चिंग डायनेस्टी का शासन जरूर था, सुजरेनिटी जरूर थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट कंट्रोल था, जगह जगह पर चाइनीज ऑफिसर्स को तैनात किया गया था। नाइनटीन फिफ्टी वन में यानी कि पी आर सी की स्थापना होने के बाद माओ ज़ेडोंग के नेतृत्व में china ने tibet को पूरी तरह से अपने शासन में, अपने कंट्रोल में लिया था। उसके पहले china tibet को एक सेमी ऑटोनॉमस रीजन की तरह गवर्न करता था लगभग सभी। लेकिन china ने tibet पर कब्जा करते ही ये क्लेम भी कर डाला कि tibet के साथ ऐतिहासिक तौर पर नेपाल, सिक्किम और भूटान जुड़े हुए थे। उसके पीछे रीजन क्या है कि ये सारे एरिया जो हैं ये हिमालयन किंगडम्स हैं और tibet के इनके साथ ऐतिहासिक और कल्चरल संबंध रहे थे। उन्नीस सौ पचास में china ने tibet को एनेक्स कर लिया। एनेक्स तो एक बहुत ही पोलाइट वर्ड है। उन्होंने जो किया था वो ये कि आर्मी भेजी और वहां पर जो लोकल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन था उसको डिस्प्लेस कर कर अपनी सरकार बना ली, यानी कि tibet को china ने हथिया लिया। वर्ल्ड वॉर टू के बाद इतना बड़ा एरिया, इतनी बड़ी टेरिटरी किसी देश ने नहीं हथियाई थी। तो china ने जब tibet पर अपना कब्जा जमाया उसका विरोध दुनिया में किसी ने नहीं किया। यू एस ए ने भी बस कुछ कोवर्ट ऑपरेशंस चलाने की कोशिश करी थी सी आई ए के माध्यम से, बाकी खुलकर china का विरोध किसी ने नहीं किया था। तो पूरी दुनिया इस इस स्टेप के ऊपर कुछ नहीं कह पाई और भारत ने भी इसका पॉलिटिकली या मिलिटरीली विरोध नहीं किया। और उसका नुकसान हमें क्या होता है कि जिस tibet के साथ हम सदियों से एक बाउंड्री शेयर करते आ रहे थे, अचानक से वो एंटिटी खत्म हो चुकी थी। आप याद कीजिए जो मैकमेहोन लाइन बनी हुई है वो भारत यानी कि ब्रिटिश india और tibet की सरकार के बीच में डिसाइड करी गई थी, ना कि china. तो जिस china से हमने कभी डील ही नहीं किया सदियों से, अचानक से हम उसके साथ साढ़े तीन हजार किलोमीटर लंबी बाउंड्री शेयर कर रहे हैं, तो प्रॉब्लम्स आनी तय थी। एक और बात, जैसे ही tibet का कब्जा आता है china के पास, तो अब china के चार नए पड़ोसी आ गए, भारत, नेपाल, भूटान और उस समय सिक्किम भी एक इंडिपेंडेंट किंगडम था। तो पांच नए देशों के साथ china की बाउंड्री अब अटैच थी और मौका ही मौका है, जहां चाहो वहां पर डिस्प्यूट चालू कर दो। तो इस हजारों किलोमीटर लंबे हिमालयन फ्रंट पर china ने सबसे पहली कोशिश करी लद्दाख में। उन्नीस सौ पचास के दशक में अक्साई चिन का जो एरिया है वो china ने चुपके से अपने कंट्रोल में ले लिया। वहां पर आबादी नगण्य थी, बहुत ही कम लोग रहते थे, केवल वहां पर india और china के कुछ बॉर्डर पेट्रोल्स जाया करते थे। तो china ने इसका फायदा उठाते हुए एक रोड का निर्माण करा यहाँ tibet से जिंगजियांग जाते हुए, और फिर धीरे धीरे जब स्थिति सामने आई तो नाइनटीन सिक्सटी टू में एक लड़ाई होती है और अक्साई चिन तो china के पास था ही, और उससे भी आगे कई किलोमीटर तक china अंदर आ गया इन नाइनटीन सिक्सटी टू। तो आज की जो एल ए सी है वो इसी युद्ध के कारण बनी थी। तो ये थी लद्दाख की स्थिति। और लद्दाख में आज भी आप देख ही रहे होंगे पिछले कई सालों से इंकर्जन्स जारी हैं। दो हज़ार बीस में पिछले ही महीने galwan valley में जो क्लैशेस हुए हैं वो भी आपने उसके बारे में कई वीडियोस देखे होंगे स्टडी I Q पर। तो कुल मिलाकर लद्दाख में अभी भी china की कोशिश जारी है कि ये एरिया china के साथ शामिल कर लिया जाए। दूसरी फिंगर china मानता है नेपाल को। अब नेपाल का केस थोड़ा सा विचित्र है। देखो, ऐतिहासिक तौर पर नेपाल कभी china के अधीन नहीं रहा है। हाँ, कुछ समय ऐसा था कि जब तिबेटन एम्पायर को उसने पैसे दे दिए होंगे, ट्रिब्यूट दे दिया होगा, सुजरेनिटी होगी, लेकिन अठारह सौ सोलह में तो नेपाल ऑफिशियली ब्रिटिश सुजरेनिटी के अधीन आ गया था। कौन सा ब्रिटिश? ब्रिटिश india वाला ब्रिटिश।
तो ब्रिटिश सरकार या ब्रिटिश हुकूमत के अधीन जब नेपाल था तो china का यहां पर एटलीस्ट पिछले दो सौ सालों में तो कोई क्लेम नहीं है, जो भी क्लेम है वो उससे पुराने हैं। लेकिन अब रिसेंट ईयर्स में अगर हम देखें तो china नेपाल की कम्युनिस्ट पार्टी के थ्रू अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। दो साल पहले जब वहां चुनाव हुए उस समय नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी पावर में आ गई और उसमें china का बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस है। जो रिसेंटली हमने देखा भारत के साथ नेपाल के रिश्ते खराब करने में भी china का रोल माना जा रहा है। और अभी नेपाल की कम्युनिस्ट पार्टी में एक स्प्लिट होने वाला था प्रचंडा और के पी ओली के बीच में, लेकिन वो स्प्लिट china के इंटरवेंशन के कारण नहीं हुआ है ऐसा बताया जा रहा है। तो नेपाल ऐसा नहीं है कि china के अंदर शामिल हो रहा है, लेकिन चाइनीज इन्फ्लुएंस नेपाल में डेफिनेटली बढ़ता जा रहा है और नेपाल भारत से दूर होता जा रहा है, जबकि पिछले पचास साठ सालों में आज़ादी के बाद नेपाल और भारत के रिश्ते काफी अच्छे रहे हैं। अब नेपाल से ऊपरी तौर पर तो china दोस्ती जता रहा है, लेकिन बॉर्डर पर सिचुएशन क्या है वो खुद नेपाल की सरकार के विभाग बताते हैं। लास्ट मंथ एक नेपाल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की रिपोर्ट लीक हो गई थी, उसमें यह बताया गया था कि कई बॉर्डर विलेजेस हैं जहां पर china ने बॉर्डर पोस्ट को शिफ्ट कर दिया है, तो जो नेपाल के गांव के खेत थे उन पर अब china अपना क्लेम कर रहा है। और उसी के बेसिस पर कई न्यूज़ रिपोर्ट्स भी पब्लिश हुई थी। यहाँ पर देखिए सलामी स्लाइस शब्द इस्तेमाल किया गया है, इसको मैंने कल ही अपने एक वीडियो में एक्सप्लेन किया था। तीसरा फिंगर है सिक्किम। तो सिक्किम पहले एक इंडिपेंडेंट किंगडम हुआ करता था, लेकिन नाइनटीन फिफ्टी में ये भारत के अधीन एक प्रोटेक्टोरेट बन गया। प्रोटेक्टोरेट का मतलब है कि अगर उस पर कोई हमला करता है तो भारत की आर्मी उसकी रक्षा करेगी, फॉरेन अफेयर्स हम हैंडल करेंगे, लेकिन इंटरनल पूरी ऑटोनॉमी सिक्किम के पास रहेगी। नाइनटीन सेवेंटी फाइव में इंदिरा गांधी सरकार के समय सिक्किम भारत का एक हिस्सा बन जाता है, लेकिन दो हज़ार तीन तक china ने सिक्किम को भारत का हिस्सा नहीं माना था। जब तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी china के दौरे पर गए थे दो हज़ार तीन में, तब जाकर china ने यह एग्रीमेंट साइन किया कि हम सिक्किम को भारत का पार्ट एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन अभी भी सिक्किम के बॉर्डर पर china अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। दो हज़ार सत्रह में डोकलाम क्राइसिस हुआ था, सत्तर से भी ज्यादा दिनों तक भारत और china के सैनिक आमने सामने थे। और जो डोकलाम इशू है उसी तरह नाथुला बॉर्डर पर भी अभी रिसेंटली मई के महीने में कुछ क्लैशेस हुए थे। इनफैक्ट लद्दाख वाले क्लैशेस से जस्ट पहले नाथुला पर भी क्लैश हुआ था, हालांकि वो इतने बड़े स्तर का नहीं था, लेकिन लगातार नाथुला और जो अन्य बॉर्डर पोस्ट हैं उन पर क्लैशेस होते रहते हैं भारत और china की सेना के बीच में। चौथा है भूटान। अब भूटान भी एक इंडिपेंडेंट किंगडम रहा है, बहुत सदियों से एक इंडिपेंडेंट बौद्ध किंगडम था, लेकिन अब china ने भूटान के साथ भी अपना एक बॉर्डर डिस्प्यूट चालू कर दिया है। कैसे? china ने क्लेम किया है कि भूटान का एक बहुत बड़ा हिस्सा china का पार्ट था, यानी कि जो ईस्टर्न भूटान की टेरिटरी है वो china क्लेम कर रहा है। और ये क्लेम थोड़ा सा हास्यास्पद है क्योंकि डायरेक्टली ये एरिया china के बॉर्डर से लगता हुआ भी नहीं है।
फिर आते हैं पांचवें एरिया पर, हमारा अरुणाचल प्रदेश, जिसको ब्रिटिश कहते थे North East Frontier Areas NEFA. अब इस एरिया में बॉर्डर डिमार्केशन का काम किया गया था उन्नीस सौ चौदह में। शिमला में tibet की सरकार के नुमाइंदे आए और ब्रिटिश सरकार ने मिलकर एक बाउंड्री डिसाइड करी। बेसिकली जो हिमालयन पर्वतों का जो सबसे ऊंचा पार्ट है, क्रेस्ट लाइन होती है, उसको बॉर्डर बनाया गया और इसे कहा गया मैकमेहोन लाइन, क्योंकि जो ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी थे उनका नाम था मैकमेहोन। तो मैकमेहोन लाइन याद रखिएगा, पहली बात केवल अरुणाचल प्रदेश वाली है, लद्दाख वाले एरिया में मैकमेहोन लाइन नहीं है। मैंने कई स्टूडेंट्स को ये गलती करते हुए देखा है, याद रखिए प्लीज कि McMahon line is the border of India and China only in Arunachal Pradesh. लेकिन china आज भी इस मैकमेहोन लाइन को नहीं मानता है, क्योंकि china कहता है कि ये जो आप अरुणाचल प्रदेश जिसे कहते हो ये tibet का हिस्सा था, ये साउथ tibet है, यानी कि ये है tibet और ये है साउथ tibet, ऐसा china कहता है। और तवांग में जो क्लोज कल्चरल लिंक्स हैं tibet के साथ, उसको भी china यूटिलाइज करना चाहता है। china कहता है कि तवांग वाला एरिया तो पूरी तरह से बौद्ध एरिया है, वहां पर तो tibet के साथ हिस्टोरिकल लिंक्स रहे हैं। china का यह भी कहना है कि उन्नीस सौ चौदह में जो ये समझौता किया गया था, ये करने का ये समझौता करने का अधिकार tibet को नहीं था, क्योंकि china में उस वक्त थोड़ी उथल पुथल चल रही थी। उन्नीस सौ ग्यारह में वहां रेवोल्यूशन हुआ था और जो चिंग डायनेस्टी है वो खत्म हो गई थी। तो उस समय tibet ने अपनी ऑटोनॉमी जताते हुए ये समझौता कर लिया, लेकिन tibet को ऐसा कोई अधिकार नहीं था। अल्टीमेटली tibet china का हिस्सा है और china की केंद्र सरकार ही इस तरह के समझौते कर सकती है जो बॉर्डर को डिफाइन करें, ऐसा चाइनीज स्टेट का आज भी मानना है। तो ये सारे क्लेम्स हैं या फिर इन बेसिस पर china कहता है कि ये पांचों फिंगर्स हमारे हैं। अब इन सभी टेरिटरीज में साथ ही साथ हांगकांग और कोरिया के साथ भी china अपने बॉर्डर डिस्प्यूट्स को ओपन कर रहा है। उसके पीछे रीजन ये है कि कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के कारण ये सभी देश बिजी हैं, दुनिया में सारे देश इस वक्त बिजी हैं कोविड नाइनटीन के कारण। तो china को ऐसा लगता है कि ये देश कमजोर हैं, हम ताकतवर हैं, तो क्यों ना इस मौके का फायदा उठाया जाए। और ब्रह्मा चेलानी ये लिखते हैं कि माओ जेडोंग ने जो फिलॉसफी बताई थी उसी को पूरा कर रहे हैं शी जिनपिंग। और इस एग्रेसिव पॉलिसी के पीछे कारण यह है कि जब भी china कोई छोटा मोटा एक्शन लेता है तो उसके खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कोई भी कार्रवाई नहीं करी जाती है। There is no fear of international retribution. तो china इसी बात का फायदा उठा रहा है, जितना ज्यादा वो दूसरे देशों को पुश कर रहा है, दूसरे देश कुछ रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं या फिर इंटरनेशनल लेवल पर कोई बहुत ज्यादा पुश नहीं आ रहा है। धर्मशाला में चलने वाली तिबेटन गवर्नमेंट इन एग्जाइल के जो प्रेसिडेंट हैं लोबसांग सांगे, इन्होंने ये बात कही थी कि लद्दाख केवल एक शुरुआत है, china सभी फिंगर्स यानी Five Fingers जो हैं उनके ऊपर कोई ना कोई कार्रवाई करने वाला है। tibet के साथ उन्होंने साठ साल पहले ही ये कार्रवाई कर दी है और अब आगे वाली Five Fingers पर china अपने नज़रों को जमाए हुए है। और क्योंकि china को नाइनटीन फिफ्टी नाइन में किसी ने रोका नहीं था जब tibet पर कब्जा जमाया गया, तो अब इन Five Fingers को हथियाने के लिए china बहुत ज़्यादा एम्बोल्डन हो चुका है, उसके हौसले काफ़ी बुलंद हैं। और ऐसा नहीं है कि china केवल मिलिट्री एस्पेक्ट पर काम कर रहा है, tibet में china ने अपना इन्वेस्टमेंट बहुत बढ़ाया है, इंफ्रास्ट्रक्चर पुश दिया है, लासा तक रेल लाइन चालू कर दी गई है, कई एयरपोर्ट्स बनाए जा रहे हैं, भूटान नेपाल जैसे देशों के साथ व्यापार बढ़ाने की कोशिश करी जा रही है। इनफैक्ट नेपाल के साथ तो व्यापार अच्छा खासा चल रहा है। तो china हर तरह से अपना इन्फ्लुएंस बनाने की कोशिश कर रहा है ताकि भूटान और नेपाल जैसे देश जो ट्रेडिशनली भारत के स्फीयर में कहे जाते हैं वो भारत के इन्फ्लुएंस से बाहर आ जाएं। तो ये थी पूरी स्ट्रैटेजी जो मैंने आपको थोड़ा सा china के पॉइंट ऑफ व्यू से समझाया है। तो I hope आपको लेक्चर इंटरेस्टिंग लगा होगा। Thank you very much for watching this. Have a great day.